MLA और MLC में क्या अंतर होता है? जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुमार मौर्य और आप देख रहे हैं maurya technical support YouTube channel, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि MLA और MLC में क्या अंतर होता है, इनकी योग्यताएं क्या होती हैं, इनका चुनाव कैसे होता है, इनका अधिकार एवं कर्तव्य क्या होता है और ये अपना पद त्याग कैसे करते हैं। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम अच्छे तरीके से जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो
सब्सक्राइब कीजिए maurya technical support YouTube channel को और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पर जितने भी नए वीडियोज आएँ सबकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे।
और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे वीडियोज़ के बारे में, हमारे चैनल्स के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं MLA की। MLA जिनका फुल फॉर्म होता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी कि विधानसभा के सदस्य। दोस्तों, इन्हें साधारण भाषा में विधायक भी कहा जाता है। वहीं दोस्तों, अगर बात करें MLC की, तो MLC का फुल फॉर्म होता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, यानी कि विधान परिषद के सदस्य। दोस्तों, कहीं कहीं पर इन्हें साधारण भाषा में विधान पार्षद भी कहा जाता है। और दोस्तों, विधानसभा और विधान परिषद में क्या अंतर होते हैं, इसके बारे में मैंने पहले ही वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आई बटन पर क्लिक करके भी आप उसे देख सकते हैं, जिसे देखने के बाद आपको इस वीडियो को समझने में आसानी होगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इनकी योग्यताओं की। तो दोस्तों, अगर कोई भी व्यक्ति MLA बनना चाहते हैं तो इसके लिए आवश्यक है कि वो व्यक्ति जो हो वो भारत के नागरिक हो, वो 25 वर्ष की आयु पूरी कर चुके हों, वो पागल या फिर दिवालिया न हो, और वह व्यक्ति जिस राज्य के विधानसभा का चुनाव लड़ना चाहते हैं उस राज्य के मतदाता होने चाहिए, ठीक है। और इसके साथ ही वह व्यक्ति किसी भी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। वहीं अगर दोस्तों बात करें MLC की योग्यता की, तो अगर कोई व्यक्ति MLC बनना चाहते हैं तो इसके लिए आवश्यक है कि वह व्यक्ति जो हो वो भारत के नागरिक हों, वह व्यक्ति जो हो वो 30 वर्ष की आयु पूरी कर चुके हों, वह व्यक्ति जो हो वो पागल या फिर दिवालिया ना हो, और वह किसी भी लाभ के पद पर ना हो। और दोस्तों, इसके साथ ही वह व्यक्ति भी जो कि विधान परिषद का चुनाव लड़ना चाहते हैं, MLC का चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो जिस राज्य से MLC का चुनाव लड़ना चाहते हैं उस राज्य के मतदाता सूची में इनका भी नाम होना चाहिए। वहीं अगर दोस्तों बात करें इनके चुनाव की, तो दोस्तों जो MLA होते हैं, यानी कि जो विधायक होते हैं, इनका चुनाव जनता के द्वारा सीधे तौर पर होता है। यानी कि जितने भी विधानसभा क्षेत्र होते हैं उन पर जो उम्मीदवार होते हैं वो अपना नामांकन करते हैं, और जिस व्यक्ति को ज़्यादा वोट मिलता है वो व्यक्ति चुनाव जीत जाते हैं और वह वहाँ से विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हो जाते हैं। वहीं अगर दोस्तों बात करें MLC की, तो दोस्तों MLC को जनता सीधे तौर पर नहीं चुनती है, बल्कि जनता के प्रतिनिधियों और राज्य के जो बुद्धिजीवी होते हैं उनके द्वारा इन्हें चुना जाता है। कुछ जो MLC होते हैं उनको जो राज्य के विधायक होते हैं वो चुनते हैं। कुछ को राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किया जाता है। कुछ को उस राज्य के जो स्नातक होते हैं वो चुनते हैं। कुछ को उस राज्य के जो शिक्षक होते हैं वो चुनते हैं, ठीक है। और कुछ को जो ग्राम पंचायत के या नगर परिषद के सदस्य होते हैं वो सभी चुनते हैं, ठीक है। यानी कि जो MLC होते हैं उनको जनता सीधे तौर पर नहीं चुनती है, लेकिन जो विधायक होते हैं उन्हें जनता सीधे तौर पर चुनती है। और वहीं अगर दोस्तों बात करें इनके कार्यकाल की, तो जो MLA होते हैं उनका कार्यकाल जो होता है वो पाँच वर्षों का होता है और पाँच वर्षों के बाद पुनः चुनाव होते हैं। वहीं अगर दोस्तों बात करें MLC की, तो MLC का जो कार्यकाल होता है वो छः वर्षों का होता है और इनके जो एक तिहाई सदस्य होते हैं वो प्रत्येक दो वर्षों के बाद उनका कार्यकाल पूरा हो जाता है और प्रत्येक दो वर्षों के बाद एक तिहाई सीटों के लिए चुनाव होता है। यानी कि विधान परिषद के जितने सदस्य होते हैं एक राज्य में, उनमें से एक तिहाई जो सदस्य होते हैं वो प्रत्येक दो वर्षों के बाद उनका कार्यकाल पूरा हो जाता है और फिर उस पर चुनाव होता है। यानी कि जो विधान परिषद होता है वो एकाएक विघटित नहीं होता है, यानी कि जो सारे सदस्य हैं उनका कार्यकाल एक साथ पूरा नहीं होता है, बल्कि जो उनका दो दो वर्षों के बाद एक तिहाई सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो पूरा होता रहता है। जबकि विधानसभा में क्या होता है कि पाँच वर्षों के बाद सभी का कार्यकाल पूरा हो जाता है और सभी सीटों पर चुनाव होता है, ठीक है। लेकिन विधान परिषद में क्या होता है कि प्रत्येक दो वर्षों के बाद एक तिहाई सीटों के लिए चुनाव होता है, ठीक है। यानी कि एक तिहाई जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल पूरा होता जाता है दो दो वर्षों के बाद, और विधानसभा में सभी का कार्यकाल एक ही साथ पूरा हो जाता है, ठीक है। वहीं अगर दोस्तों बात करें राज्य में सरकार बनाने के लिए, तो अगर कोई पार्टी या गठबंधन राज्य में सरकार बनाना चाहती है तो उसके पास दो तिहाई MLA की आवश्यकता होती है, ठीक है। यानी कि अगर किसी राज्य में किसी पार्टी या गठबंधन को सरकार बनाना है तो अगर उनके पास दो तिहाई MLA होंगे तो वो वहाँ पर सरकार बना सकती है, उसके लिए MLC की आवश्यकता नहीं होती है। यानी कि अगर उनके पास MLC है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर किसी पार्टी या गठबंधन के पास दो तिहाई MLA हैं तो वो वहाँ पर सरकार बना सकती है, ठीक है। और वहीं अगर किसी पार्टी या गठबंधन के पास दो तिहाई MLC हैं तो भी वहाँ पर सरकार नहीं बना सकती है, ठीक है। यानी कि सरकार बनाने के लिए MLA की आवश्यकता होती है। वहीं अगर दोस्तों बात करें तो जो MLA होते हैं वो सभी राज्यों में होते हैं, क्योंकि जो विधानसभा है वो सभी राज्यों में होती है, जबकि जो विधान परिषद है वो सिर्फ अभी के समय में छः राज्यों में ही है, ठीक है। तो जो ये MLC होते हैं वो सभी राज्यों में नहीं होते, बल्कि अभी के समय में सिर्फ छः राज्यों में ही होते हैं।
तो इन दोनों के बीच में मुख्य अंतर नहीं था। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन जरूर दबा दें, वीडियो शेयर करें और हमारे वीडियोज़ के बारे में, चैनल्स के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और अगर आपके मन में कहीं पर कोई कन्फ्यूजन होता है तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।